EXCELLENCE LEARNERS के ऑनलाइन इंग्लिश क्लासरूम में आप सभी का स्वागत है और इस क्लासरूम में आज हम पढ़ने वाले हैं anelementaryschoolclassroominaslum. Students, this is the poem written by Stephen Spender. Actually यह जो पोएट है इनका पूरा नाम था Stephen Harold Spender and he was from London. Way London के थे और इनका बहुत अधिक समय जर्मनी में भी इन्होंने बिताया। ये एक पोएट के साथ साथ पॉलिटिशियन भी थे। In this present poem he has written and depicted the life of a school that was elementary school. Elementary मतलब प्रारंभिक स्कूल जहां छोटे-छोटे बच्चे पढ़ते हैं। और यह है कहाँ? स्लम एरिया में। स्लम मतलब झोपड़पट्टे में, जहां पर कि खास करके समाज के जो सबसे लोअर ग्रेड के, मतलब आप कह सकते हैं गरीब तबके के जो लोग रहते हैं, उनके जगह पर एक स्कूल जो elementary school है उसके क्लासरूम का वर्णन किया है इस पोएट, इस poem में पोएट ने। Student, this is a very touching poet. गरीबी का बड़ा ही सजीव चित्रण किया है इस पोएट, इस poem में पोएट ने। तो आज मैं इसकी व्याख्या आप लोगों के सामने करूंगा, word by word, line by line. साथ ही साथ इस poem में जो कुछ लिटरली डिवाइसेस का यूज हुआ है, जो फिगर ऑफ स्पीच का यूज किया है पोएट ने, जैसे कि इनकी यह कविता बड़ी सुंदर बन पड़ी है, इसके बारे में भी मैं आपसे व्याख्या करूंगा। लेकिन आगे व्याख्या शुरू करूं इसके पहले अन्य दिनों के तरह आज मैं फिर आपसे एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जो मेरे इस चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे इस चैनल को अभी का भी सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के वक्त ये बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जब कुछ मैं यहाँ से अपडेट करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके सामने पहुँच जाए। ठीक है, तो चलिए आप इसका, आ, इसको सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ मैं हमेशा आपको सजेस्ट करता हूँ कि जब भी ऑनलाइन आप पढ़ें कुछ तो उस समय आपके पास आपकी बुक, पेन और पेपर होनी चाहिए। So be handy with pen and paper, and I am just going to give the full analysis and description of this particular poem, right? Okay. So now students, without losing a moment, let us start the description and explanation of this poem. यह poetry चार stanzas में है and every stanza has as many as 8 lines. Rhyming scheme की बात करूं तो इसका कोई एक डेफिनेट राइम स्कीम नहीं है, आप कह सकते हैं यह एक फ्री वर्स है, right? So now start.
Far, far from gusty waves, the children's face like rootless weed, the hair torn round their pallor, the tall girl with her weighted down head, the paper seeming boy with rat's eyes, the stunt unluckily there of twisted bone, reciting father's gnarled disease. His classroom from the his, his classroom from his desk at back of the dim class, one unnoted, sweet and young, his eyes live in dream of his squirrel game is tree from other than this. So this is your first stanza. Let's find out the meaning. देखते हैं इसका मीनिंग क्या होता है। Far far from gusty waves. Gusty मतलब स्ट्रॉन्ग, राइट? पोएट बोल रहे हैं दूर दूर कहाँ से? गस्टी वेव्स से, मतलब एक अच्छे वातावरण से, एक स्ट्रॉन्ग एटमॉस्फेयर से। These चिल्ड्रंस फेस, इस बच्चों के जो फेस हैं कैसे हैं? Look like rootless weed. Weed मतलब क्या होता है? जंगली पौधा जिसे कोई चाहता नहीं। तो यहाँ पर बच्चों के जो चेहरे की तुलना पोएट ने उसी रूटलेस वीड से किया है जो जहां तहां उगाते हैं, right. Their head torn round their pallor. Pallor मतलब पेल नहीं कहते, कमजोर, कमजोर हो पड़ गया है उनका चेहरा। उसके चेहरे पर जो बाल है वो अनफर्निश्ड है, अनकॉम है, सही ढंग से बाल उसके नहीं एडजस्ट किए गए हैं, बेतरतीब उसके बाल हैं। और उसी में आगे वे क्या देख रहे हैं? The tall girl with her weighted down head. एक लंबी सी लड़की है जो सर झुकाकर बैठी हुई है। सर झुकाकर क्यों बैठ, बैठी है? Because she is under the burden of poverty. गरीबी उसके उसके कंधे पर इतनी जोर से बैठी पड़ी है कि उसका सर झुक गया है। द पेपर सीमिंग बॉय, बच्चा वहां पर एक लड़का कैसा है जो पेपर के तरह है। पेपर मतलब एकदम दुबला पतला, जैसे पेपर लीन एंड थीन होता है वैसा ही है। विथ रैट्स आईज, उसकी आंखें कैसी हैं? चूहे की तरह। यह भी एक सिंबॉलिक वर्ड है, मेटाफोर का यूज किया है पोएट ने। और क्या कह रहा है? रैट्स आइज क्यों है? क्योंकि रैट हमेशा डरपोक होता है, डरा सा सहमा सा आई है, साथ ही साथ रैट हमेशा कुछ न कुछ अपना भोजन खोजते रहता है। तो यह दोनों अर्थों में इस बच्चे के लिए उपयुक्त है, सुटेबल वर्ड है कि वह डरा हुआ सा है, सहमा सा है और भूखा है, इसलिए उसकी आंखें कैसी हैं?
रैट के तरह, right. The stunned unlucky heir of twisted bone. Heir मतलब उत्तराधिकारी। Whatever we get from our father and forefather. कहता है बेचारा कितना अनलक्की है कि इसके पिताजी के भी जो बोन थे वे ट्विस्टेड बोन थे। वी नो बोन ट्विस्ट कब होता है? जब आदमी को माल न्यूट्रिशन होता है, कुपोषण का शिकार होता है, उसे रिकेट्स हो जाते हैं। मीन्स इसके फादर को भी रिकेट्स था, इसको भी रिकेट्स है और इस डिजीज को वह ढो रहा है। His lesson from his desk at back, at back of the dim class, one unnoted sweet and young. अब इस दोनों के अलावा पोएट की, की नज़र एक ऐसे बच्चे पर जा रही है जो क्लास कैसा है, डीम मतलब रोशनी नहीं है। स्लम इलाका जो है काफ़ी कंजस्टेड होता है, चारों ओर से बड़ी-बड़ी इमारतें रहती हैं और उसके बीच में एक छोटा सा झोपड़पट्टी नुमा एक मोहल्ला होता है, एक स्ट्रीट होता है। इसलिए पोएट ने क्या कहे, यहाँ पर देख रहे हैं कि एक ही यहाँ पर back at of the dim class, class कैसा है, डीम है, रोशनी कम है, वहाँ प्रकाश कम है, एक बच्चा जो है वो अननोटेड है, कोई उसके ऊपर ध्यान नहीं दे रहा है, लेकिन पोएट को वो अच्छा लगा है। क्या बोल रहे हैं, स्वीट एंड यंग। वह कैसा है, बड़ा सा कोमल सा एक छोटा सा बच्चा है। His like his eyes live and dream, उसकी आंखों में एक सपना है। ऑफ उस ऑफ स्क्वर्ल्स गेम, किस चीज का सपना है, स्क्वर्ल गेम का। स्क्वर्ल गेम में यहाँ पर सिंबॉलिक वर्ड है स्टूडेंट्स, और आप कह सकते हैं कि यह एक मेटाफर है। पोएट ने कहा किस तरह का गेम खेलना चाहता है, जैसे स्क्वर्ल गेम खेलता है, फ्री फ्रॉम ऑल एंग्जाइटीज। बच्चे का तो लाइफ ऐसा होना ही चाहिए, तो वह भी स्क्वर्ल के तरह गेम खेलना चाहता है। कहाँ, इन ट्री रूम। स्क्वर्ल कहाँ खेलते हैं गेम, ट्री के खोड़हड़ में अपना गेम खेलते हैं। अदर देन दिस, वह बच्चा जो है इस क्लासरूम में नहीं रहना चाहता। Actually he want to play game like squirrel, right. So this was your first stanza. Let's move into the second one. In soft cream wall donation, Shakespeare's hate, cloudless at dawn, civilized dome riding all cities, belled, flowery, Tyrolese Valley, open-handed map, awarding the world, awarding the world its word, and yet for these children, this window, not this map, their world, were all their futures painted with fog.
In sour cream wall, cream जो होता है, क्रीम क्या है कि जब आप दूध से निकलने वाला क्रीम होता है, उस क्रीम को अगर थोड़े दिनों तक हम छोड़ दें तो उसका रंग येलोइश हो जाता है। दीवार की भी तुलना कुछ ऐसे ही कलर से किया है पोएट ने। वह कहता है शावर क्रीम वॉल, वॉल कैसा है? खट्टा क्रीम के तरह, मतलब वॉल भी पीले पड़ गए हैं। और वॉल था कैसा? ये वॉल भी डोनेशन से बनाया गया था, या तो बनाया गया है या इसके ऊपर पेंट जो किया गया है वह भी डोनेशन से। Means the school authority और is not in such a position to make white wash of the wall. वहाँ वाइट वॉश करने का भी पैसा नहीं है। और वहाँ पर है क्या? शेक्सपियर्स हेट, मीन्स शेक्सपियर का पोर्ट्रेट लगा हुआ है, फोटो लगा हुआ है। Cloudless at dawn civilized dome riding the cities. बाहर में क्या है? सिविलाइज, वहां पर जो डोनेशन के कुछ फोटो लगे हुए हैं, बड़े बड़े दीवार, बड़े बड़े, अ, बिल्डिंग के फोटो लगे हुए हैं। शेक्सपियर का भी एक फोटो लगा हुआ है। Belled, flowery, Tyrolese valley, open handed map, awaiting the world is world. वहां पर इतने सारे चीज लगे हुए हैं जिनके बारे में कोई भी जानकारी इस बच्चों को नहीं है। ट्रॉसल वैली क्या है? यह ऑस्ट्रिया में है, जहां पर कि सुंदर सुंदर फूलों, फूलों के लिए यह फेमस है। तो all this kind of beautiful photo and photographs are hanging on the wall, लेकिन awaiting the world is world. इस वर्ल्ड, जिस वर्ल्ड में, जिस संसार में ये बच्चे रह रहे हैं, इस वर्ल्ड के अलावा भी बाहर में कोई वर्ल्ड है, ये इस, अ, फोटोग्राफ्स में दिखाया गया है। And yet for these children, this window, not this map, their world, their all future is painted with fog. लेकिन पोएट कह रहा है कि यह जितनी भी सुंदर सुंदर चीज़ यहाँ पर लटके पड़े हैं, हैंग कर रहे हैं दीवार में, बच्चों को इनसे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इनकी लाइफ में इन चीज़ों का कोई वैल्यू ही नहीं है। इनकी ज़िंदगी तो यही खिड़की के अंदर सिमटी पड़ी हुई है। और इनका जो लाइफ में क्या है, painted with fog. Painted with fog भी एक मेटाफोर का यूज यहाँ पर पोएट कर रहे हैं। मतलब इनकी लाइफ क्या है, फॉग में हमें कोई चीज़ स्पष्ट दिखाई नहीं देता अगर हम फॉग में खड़े हैं तो। तो इसी तरह से इनका फ्यूचर बिल्कुल साफ नहीं दिखाई पड़ता। पोएट ने कहा मालूम हो रहा है कि इनके फी-, इनके फ्यूचर को पेंट किया गया हो फॉग से। ठीक है student, now we are in the stanza number 3.
A narrow street sealed in with a lead sky, far, far from river, caps and stars of world. Surely Shakespeare is wicked. The map a bad example, with sheep and sun and love tempting them to steal, for lives that slyly turn in their cramps hole, from fog to endless night, on their slag heap. These children, the children wear skin peeped through by bones and spectacle of steel with mended glass, like bottle bits on the stone. All of their time and space are foggy slum, so blot their map with slum as big as doom. Right? So आगे इस स्टेंजा में कह रहे हैं surely Shakespeare is wicked. Shakespeare is wicked कहने का मतलब इन बच्चों के लिए शेक्सपियर का, अ, ब्रेन, शेक्सपियर का लिटरेचर कोई वैल्यू नहीं रखता। वास्तविकता भी है, अगर हमें भूख लगी हो, अगर हमें सही ढंग से जो हमारी प्राइम नेसेसिटीज़ है, प्राइम वांट्स हैं, अगर वह हमें फुलफिल नहीं हो रहा है, then for us Shakespeare has no value, right? इसलिए कहा पोएट ने लिखा है Shakespeare is wicked. The map is a bad example. Map means the outside of the world, क्योंकि उनकी जिंदगी तो उसी स्लम एरिया में ही सिमटी हुई है। So what is happening, what is going on in the outside world is totally useless for this students, for this, uh, children, right? With sheep and sun and love tempting them to steal. Sheep, sun, यहाँ पर जो है ब्रॉडर यूज किया गया, मतलब कहने का यह खुले संसार के बारे में बताया, बताया गया है, और यह इनको टेम्प्ट करता है, ललचाता है कुछ चोरी करने के लिए भी कि हम खुले संसार में जिंदा रहें, इसके लिए कुछ गलत काम करने के लिए भी ये बच्चे तैयार हो जाते हैं। For life that slyly turned into cramps hole, from fog to endless night. इनकी ज़िंदगी क्या है, सुबह में चूंकि स्लम एरिया वहीं पर पाया जाता है जहां अगल-बगल में काफ़ी फैक्ट्रियां वगैरह होती हैं, और उसके धुएं से क्या हो गया, फॉग हो गया है, तो सुबह इनका फॉग से होता है, रात इनकी नाइट से हो जाती है। He has no light in his life, poet यहाँ पर यही कह रहा है। On their slag heap These children wear skin peeped through the bone and spectacles of steel with mended glass like bottle bits on stone. देखिए क्या यहाँ पर इनके गरीबी का वर्णन किया है पोएट ने। On their slag heap, slag means garbage, वे कूड़ेदान के आसपास रह रहे हैं। These children wear skin peeped through by bones, इनके शरीर पर जो इनके जो स्किन है इन उनसे इनकी हड्डियां झांक रही हैं। Means they are so thin, they are so lean and thin, they are Bone peeps through the skin, right? And spectacle of steel. इन्होंने चश्मा भी पहन के रखा है जिस पर कि ग्लास मेंडेड है, फूटी हुई ग्लास है। और वह ग्लास कैसे फूटी है, फिर यहाँ पर सिमली का यूज कर रहे हैं पोएट और लिख रहे हैं like bottle beats on stone. किसी पत्थर पर कोई अगर बोतल गिर जाए तो जो उसमें धारियां बन जाती है ना, उसी तरह के इनके स्पेक्टेकल्स हैं। So blot their map with slum as a big as doom. इनका मैप में अपने स्लम को यह नहीं खोज पा रहे हैं। Unless governor, inspector, visitor, this map became their window, and these windows that shut upon their lives like catacombs. Break, oh break open all, open till they break the town, and show the children to great fields, and make their world run as azure on gold sand, on gold sand, and let their tongue run naked into the books, the white and green lips upon history their those languages sun. बड़ा सुंदर सा अंतिम लाइन, जो अंतिम स्टेंजा जो पोएट ने लिखा है, इस तीस इन तीन स्टेंजा में पोएट ने बड़े ही गहराई से और बड़े ही लाइवली पिक्चराइज किया है एक स्लम इलाके के गरीबी को। But in the last stanza the poet has given us a note of positivity. क्या कहते हैं, जब तक कि गवर्नर या इंस्पेक्टर या विजिटर, ये जो हैं ये एक अपर क्लास के लोग हैं जिनके पास कैपेसिटी है इन स्लम एरिया के लिए कुछ करने का। कहते हैं जब तक ये इस पर काम नहीं करेंगे, ये ध्यान नहीं देंगे, this map becomes their window and this window that shut upon their lives like catacombs. Catacombs क्या होता था? अंडरग्राउंड कब्र होती थी। तो हालांकि अब इसका चलन नहीं है। तो पोएट कह रहे हैं कि अगर गवर्नर, इंस्पेक्टर एंड विजिटर, मतलब general people, the politician and the person who are in power, इसके ऊपर अगर ध्यान नहीं देंगे तो क्या हो जाएगा? Map become their window. Map क्या होगा? इनका विंडो होगा। एंड विंडो ऐसा होगा जिसके अंदर ये दब के रह जाएंगे, बाहर ये निकल नहीं पाएंगे। कहाँ रह जाएंगे? कैटाकॉम्स में, कब्र में रह जाएंगे। इसलिए पोएट यहाँ पर मांग कर रहा है, अर्ज कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है इस पावरफुल सोसाइटी से, break oh break upon till they break the town. तोड़ो, क्या तोड़ दो? उनके लोकेलिटी को, उनके लाइफ स्टाइल को, उसके इस मोनोटोनस लाइफ को, राइट? कब तोड़ दो? जब तक कि वे ही कुछ विद्रोह करके समाज में कुछ अनहोनी घटना न होने लगे, उसे न तोड़ने लगे। इसके पहले तोड़ डालो इन, इन बुराइयों को। हम्म, And show the children to green field, और बच्चे को क्या दिखाओ? ग्रीन फील्ड दिखाओ, मतलब बाहर का प्रकृति का लाभ दिखाओ, नेचर से उसे, उसे मिलाओ। And make their world run, और उनका संसार बनाओ। Run azure on gold stone sands, azure मतलब होता है ब्लू, ब्लूइश कलर, नीले आसमान को गोल्ड सैंड पर मिल जाने दो। मीन्स इसे एक विस्तृत, चूंकि स्लम एरिया तो रिस्ट्रिक्टेड छोटा सा एरिया होता है, लिमिटेड एरिया होता है, पोएट मांग कर रहा है इसको यहाँ से ले जाओ, खुला आसमान दिखाओ, समुद्र की तरफ विस्तृत क्षेत्र दिखाओ। एंड लेट देयर टंग, और उसके टंग मतलब जीभ, run naked, naked into the books, और उनके जीभ से किताबें पढ़ने दो। Means give them some lesson, give them education. I it mean white and green leaves upon history there those language sun. कहता है हिस्ट्री वही बना सकता है जिसका लैंग्वेज सन हो, राइट? जिसने सन मतलब प्रकाश, यहाँ पर रोशनी, रोशनी मतलब education, जिसने education को पाया है हिस्ट्री उसी ने बनाया है, राइट?